हेलो दोस्तों, welcome to my channel में आप लोगों का स्वागत है और पूजा ब्लॉग में और हम आ गए हैं यहाँ। आज बना के दिखाएँगे आप लोगों को कैसे बनता है सत्तू भर कर पूरी, जिसे हम लोग बिहारी में बोलते हैं litti. तो litti के लिए हम लहसुन छील लिए हैं, अदरक छील लिए हैं और कच्चा मिर्ची। तो इसे हम थोड़ा सा ग्राइंडर में थोड़ा सा ही चलाएँगे और ये पूरा पूरा इसे में ही नहीं करना है, थोड़ा इसे में ही करना है। और एक ही बार चलाइए, इसे बार बार चलाने से ये पूरा मिक्स हो जाएगा अच्छा से। तो उधर मेरा ग्राइंडर चला लिए हैं और इधर हम आ गए हैं सत्तू में। अदरक, लहसुन, मिर्ची जो हम पीसे थे ये सब हम डाल देंगे। और डालने के बाद इसमें अजवाइन डाल देंगे, नमक और तेल और थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, ताकि हल्दी डालने से इसका कलर अच्छा हो जाता है। और उसके बाद हम नींबू निचोड़ देंगे और नींबू डालेंगे इसमें चार ठो, क्योंकि इस थोड़ा खट्टा रहता है तो अच्छा लगता है और ख़राब भी नहीं होता है। ख़राब भी नहीं होगा क्योंकि ठंड का मौसम है तो ख़राब होना तो बात ही नहीं है। और चुटकी भर नमक डाल दिए हैं और नमक डालने के बाद इसे हम मिला देंगे। और मिलाने के बाद इसमें हम नींबू निचोड़ेंगे तो पता चलेगा कि इसमें कितना पानी डलाएगा, कितना नहीं डलाएगा। पानी थोड़ा सा ही देते हैं वो छिड़क छिड़क कर, नहीं तो ज़्यादा गीला होने पर ये आटा में नहीं भरने में बनेगा इसको। तो ये देखिए हम नींबू निचोड़ रहे हैं इसमें और चारों नींबू निचोड़ दिए हैं अच्छे से। और इसे हम दोनों हाथ से खूब अच्छे से मिलाएँगे और उसके बाद हम डालेंगे इसमें धनिया पत्ता, कटा हुआ धनिया पत्ता। तो छोटा छोटा पीस में हम नींबू काट लिए थे तो इसे अच्छे से निचोड़ निचोड़ कर हम डाल देंगे। तो इसे हम दोनों हाथे से, हाथ से अब अच्छे से मिलाएँगे और मिला इसमें धनिया पत्ता डाल दिए हैं और खूब अच्छे से मिलाएँगे ताकि इसका नमक नमक हल्का पानी छोड़ता है तो ये पूरा मुट्ठी बनाने लगता है। और मुट्ठी बनाने के बाद समझिए कि ये सत्तू हो गया है तैयारी एकदम आटा में भरने के लिए। और चल दिए हैं हम अब चाय बनाने के लिए। तो आप लोग सोचते होंगे हंडी में चाय क्यों बना रही है, क्योंकि सारा बर्तन बाहर गंदा पड़ा हुआ था तो हम सोचे अब चाय बना कर एक ही साथ धो लेंगे, तो इसीलिए हम इसमें चाय बना लिए। और शाम को हमको चाय लगता है तो हम दोनों चाय पी लेंगे, उसके बाद हम बनाएँगे litti. तो हम litti बनाने के लिए बैठ गए हैं और litti देखिए कोई गोल बनाता है, कोई इसे पूरी की तरह बनाता है, जैसे आप चाहिए वैसे बनाइए, लेकिन भरने के लिए इसी तरह हम भरते हैं और आप लोग भी भर के देखिएगा, litti इसी तरह भरा जाता है।
और आटा हम पहले ही सान कर रख दिए थे तो इतना सॉफ्ट आटा हो गया है, इतना सॉफ्ट हो गया है कि पूरी मेरा पूरा फूल रहा था। कोई भी ऐसा पूरी नहीं था कि नहीं फूल रहा था तेल में, पूरा फूल फूल कर फट जा रहा था पूरी सब। तो इसे जब बेलिएगा तो हल्के हाथ से इसे बेलिएगा। और देखिए मेरा पूरी कितना सुंदर फूल फूल कर आया है। और हम शांति से ही बनाते हैं खाना, हमको कोई हड़बड़ नहीं रहता है खाना बनाने में। तो अगर दिल से खाना बनाइए तो खाना में स्वाद आ जाता है। तो और बनाते बनाते मेरा नौ साढ़े नौ बज जाता है खाना आना। तो देखिए हम पूरी छान रहे हैं और कितना सुंदर खिल कर आया है पूरी सब। और पहले हम भर लिए थे, उसके बाद ये सब हम छान रहे हैं, क्योंकि भर कर और छानिए तो जल्दी जल्दी छाना जाता है, नहीं तो ऐसे एक ठो भरिए एक ठो डालिए, एक ठो भरिए एक ठो डालिए तो नहीं होता है। ऐसे में तेल जल जाता है और अच्छा भी नहीं होता है। तो एक साथ भर लीजिए तब सब पूरी को दो या तीन ठो डाल डाल कर निकालिए। और ज़्यादा हाई फ्लेम में गैस को मत रखिए, एकदम कम कर कर रखिए तो पूरी फूलने लगता है, नहीं तो ऐसे पूरी पूरा जल जाएगा। तो हो गया, ये लास्टे था तो इसे हम निकाल लेंगे। और निकालने के बाद हम चिंगड़ी मछली बनाएँगे। चिंगड़ी मछली को हम फ्राई करके सुबह में रख दिए थे तो बस उसे हम प्याज और मिर्ची में भूज लेंगे और गुंडी डाल देंगे। कुटा हुआ मसाला का जितना गुड़ा होता है वो सब हम डाल देंगे और नमक हल्दी डालकर उसे उतार देंगे। तो चिंगड़ी बनाएँगे तो हम आप लोग को दिखा रहे हैं। तो ये जब हमारा ये ये सब जब हमारा हो जाएगा तब हम आपको <coughs> चिंगड़ी का recipe दिखा रहे हैं। तो यहाँ ये पूरी देखिए कितना अच्छा खिल कर आया है मेरा। और ऐसे बनाने से पूरी एकदम नरम रहता है, एकदम सॉफ्ट, जिसका दांत नहीं रहेगा वो भी खा लेगा, जिसका दांत है उसका तो बातें अलग है। तो हो गया मेरा। और पूरी बनाने के बाद हम चिंगड़ी मछली बनाएँगे। और बंगाल में चिंगड़ी मछली तो बहुत बड़ा बड़ा मिलता है। तो ये देखिए हम चिंगड़ी मछली भूज रहे हैं। और इसमें कोई ज़्यादा मसाला पीस कर नहीं डालना चाहिए, इसमें बस ऐसे ही भूज कर बनाइए तभी अच्छा लगता है। अगर इसमें झोल लगा दीजिए तो एकदम फालतू हो जाता है ये मछली। तो इसी तरह हम लाल कर कर भूज लेंगे। और दोस्तों मेरा वीडियो यहीं तक था, आप लोग लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.